ताजमहल के साउथ गेट पर पच्चीकारी में लगे इस व्हाइट स्टोन का गिरना पर्यटकों के साथ क्षेत्रीय लोगों के लिए भी चिंता का विषय बना हुआ है। वहां से गुजरने वाले पर्यटक और क्षेत्रीय लोगों के ऊपर गिरकर ये व्हाइट स्टोन किसी खतरे से कम नहीं है।
ताजमहल जो विश्व धरोहर स्थल और भारत के प्रमुख पर्यटन स्थलों में से एक है, अब एक नई चिंता का सामना कर रहा है। ताजमहल के साउथ गेट पर लगी पच्चीकारी, जो कि एक महत्वपूर्ण वास्तुकला का हिस्सा है, धीरे धीरे गिरने लगी है। इस स्थिति ने पर्यटकों और स्थानीय लोगों के बीच चिंता और असुरक्षा की स्थिति उत्पन्न कर दी है। आपको बता दें कि ताजमहल के साउथ गेट की पच्चीकारी, जो सफेद संगमरमर के अलावा अन्य रंग के संगमरमर से बनी हुई है, अब अपनी स्थिति खो रही है। क्षेत्रीय लोगों के अनुसार पत्थर के बड़े बड़े टुकड़े गिरकर पर्यटकों के साथ साथ क्षेत्रीय लोगों को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। गेट के पास खड़े होने के दौरान कई स्थानीय लोगों ने बताया कि पत्थर के गिरने से वे बाल बाल बचे। इस घटना ने न केवल उनकी सुरक्षा को खतरे में डाला, बल्कि ताजमहल की सुंदरता और उसकी संरचना को भी प्रभावित किया है।
तो ऊपर से गिरते हैं गेट पे से।
ऊपर से गिरते हैं। कब गिरे थे कुछ पता?
हाँ ये कल ही गिरे थे सब। हम गर्मी के हमारे यहाँ बैठे थे, वहीं गिरे थे, हमारे ऊपर गिरे थे।
आपके ऊपर गिर गए थे?
हाँ।
पच्चीकारी की बिगड़ती स्थिति ताजमहल की स्थिरता और उसकी ऐतिहासिक मूल्य को भी प्रभावित कर सकती है। ताजमहल की यह विशेषता न केवल उसकी वास्तुकला का महत्वपूर्ण हिस्सा है, बल्कि यह भारतीय कला और संस्कृति का एक महत्वपूर्ण प्रतीक भी है। SEA NEWS के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।